तो कैसे हैं आप लोग? तो आज एक बार फिर मैं एक छोटी सी वीडियो लेके आया हूँ। काफ़ी इंटरेस्टिंग टॉपिक है क्लास ट्वेल्थ का, और वो है SOLID STATE. SOLID STATE. तो आज हम SOLID STATE में पढ़ेंगे types of unit cell, types of unit cell, types of, types of unit cell, types of unit cell. तो आज हम देखेंगे कि यूनिट सेल कितने तरह की होती है और उसको वन बाय वन हम उसको क्लासिफाइड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। ओके, तो अब हम बात करेंगे यूनिट सेल की। यूनिट सेल हमारी फर्दर जो यूनिट सेल है, यानी यूनिट सेल वो दो कैटेगरीज में डिवाइड होती है, वो दो कैटेगरीज में डिवाइड होती है। जनरली उसको दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। फर्स्ट वन, अगर हम पहली बात करें, ओके, तो primitive cell, okay, primitive cell, and then second one है हमारे पास centred unit cell, okay, centred unit cell, okay. और centred unit cell further define होती है, फर्दर, फर्दर क्लासिफाइड होती है चार कैटेगरीज में, जिसमें एक सिंपल क्यूबिक है, सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल, दूसरी है face centred unit cell, face centred unit cell, और उसके बाद body centred unit cell, body centred unit cell, and then उसके बाद end centred, end centred unit cell, okay. तो सबसे पहले हम बात करेंगे सिंपल क्यूबिक के बारे में। ओके, चलते हैं, शुरू करते हैं। हम, हम बात करते हैं सबसे पहले simple cubic unit cell. Okay, तो चलते हैं, देखते हैं कि सिंपल क्यूबिक यूनिट सेल क्या होती है, सिंपल यूनिट सेल क्या होती है। ओके, तो चलो स्टार्ट करते हैं। देखो, इसके लिए मैं आपको डायग्राम बना के दिखाता हूँ कि हमारी सिंपल यूनिट सेल कैसी होती है। एक्चुअली यूनिट सेल होती क्या है? You know that the repeated structure, the simplest and repeated structure in entire unit cell, in simplest basic structure that repeated, repeated in entire CrystalLattice. तो आप देखो कि जैसा मैं इसको ड्रॉ कर रहा हूँ आपके सामने, ओके, एक छोटा सा ये CrystalLattice है, ठीक है, यानी छोटी सी एक यूनिट सेल है। कौन सी? Simple cubic unit cell. Okay, drawing इतनी अच्छी नहीं है, फिर भी उसे आ, मैं बनाने की कोशिश कर रहा हूँ ताकि आपको अच्छी तरीके से समझा सकूँ। देखो, ओके, Simple cubic unit cell. अब यहाँ पर आपको समझने, जो समझना है वो ये है कि इस सिंपल यूनिट सेल के अंदर कॉर्नर्स के ऊपर, कॉर्नर्स के ऊपर यहाँ पर जो कॉर्नर है, वर्टिसेस हैं, जो कॉर्नर है, वर्टिसेस है, यहाँ पर एटम्स का पार्टिसिपेशन होता है। एटम पार्टिसिपेट करते हैं, ज्वाइंट करते हैं, इनको फर्दर हम कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल कहते हैं। क्या कहते हैं? Constituent particle. देखो, ओके, ध्यान से देखो, मैं इसको ऐसे बनाता हूँ, रेड से ही बना लेता हूँ, ओके, आपको समझाने के लिए। देखो, ओके, तो देखो ये एटम्स कॉर्नर पे आकर क्या कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूट कर रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं एक यूनिट सेल को बनाने में। अब एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन ये आता है कि आप, आप बताओ कि कितने एटम्स क्या कर रहे हैं, पार्टिसिपेट कर रहे हैं इसकी, इसके स्ट्रक्चर में कितने एटम्स पार्टिसिपेट कर रहे हैं, ओके, कितने एटम्स इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। इसको निकालने का बहुत आसान कॉन्सेप्ट है। देखो टोटल ओवर हमारे अपर सरफेस और लोअर सरफेस पे टोटल नंबर ऑफ एटम्स कितने हैं, 8, और हर एटम का, हर एटम का जो पार्टिसिपेशन है वो 1 अर्थ है। कितना है? 1 अर्थ। तो अगर हम इसको सिंप्लीफाई करें मैथमेटिक्स के थ्रू तो क्या होगा, टोटल 1 एटम, यानी सिंपल क्यूबिक में सिर्फ एक एटम होता है, कंप्लीट एक, एक एटम जो एंटायर CrystalLattice को बनाने में, यानी बनाने में लगता है, यानी सबके पार्टिसिपेशन को मिलाकर टोटल कितने एटम्स होंगे, एक एटम। एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछा जाता है कि इसका रैंक क्या है, रैंक भी लगभग यही होगी जो इसके नंबर ऑफ एटम्स पे आएंगे। ओके, तो I hope that ये आपको बात समझ में आई होगी। अब हम चलते हैं सीधे बॉडी सेंटर्ड के ऊपर। बॉडी सेंटर्ड, तो बॉडी सेंटर्ड को भी मैं यहीं पे बना लेता हूँ आपको समझाने के लिए। ओके, बॉडी सेंटर्ड, तो आप देखो बॉडी सेंटर्ड क्या है। Okay, body centred unit cell क्या होती है, इतना मुश्किल नहीं है। ओके, देखो बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल, इसमें पहली बात क्या होता है कि जिस तरह सिंपल क्यूबिक स्ट्रक्चर में कॉर्नर पे एटम्स होते हैं, सेम बॉडी सेंटर्ड में भी ऐसा ही होता है कि यहाँ पर, यहाँ पर कॉर्नर में वैसे ही एटम्स पाए जाएंगे कॉर्नर्स में। मैं इसको ब्लू से बना रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से ये समझ में आ जाए बॉडी सेंटर्ड का कॉन्सेप्ट। ओके, देखो जैसे सिंपल क्यूबिक में है वैसे ही बॉडी सेंटर्ड में है। अब बॉडी सेंटर्ड में सबसे ख़ास बात क्या है कि पूरे सेंटर में एक कंप्लीट एटम होता है, पूरे सेंटर में एक कंप्लीट एटम होता है, जैसा कि आप इसको देख सकते हो। ओके, देखो पूरे सेंटर में एक कंप्लीट एटम आपको दिख जाएगा। ओके, तो ये स्ट्रक्चर हो गया आपका बॉडी सेंटर्ड यूनिट सेल। अब आता है इसमें नंबर ऑफ एटम्स कितने होंगे। तो जैसा कि पहली बात तो आप देख सकते हो कि कॉर्नर के ऊपर, कॉर्नर के ऊपर एटम्स हैं, कॉर्नर के ऊपर एटम्स हैं, कॉर्नर के ऊपर एटम्स हैं, तो उनका पार्टिसिपेशन कितना होगा, eight into one upon eight plus आप देख सकते हो कि सेंटर के अंदर, सेंटर के अंदर कंप्लीट एक एटम है। ओके, तो टोटल नंबर ऑफ एटम कितने हुए, टोटल नंबर ऑफ एटम हो गए कितने, one plus one is equal to two atoms. Okay, तो देखो बहुत सिंपल है। आप देखो सिंपल क्यूबिक में एक एटम लगता है, बॉडी सेंटर्ड में अप्रॉक्स दो एटम्स लगते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट किसकी तरफ, नेक्स्ट चलते हैं हम फेस सेंटर्ड की तरफ, उसे भी हम चेक कर लेते हैं। ओके, तो फेस सेंटर्ड को हम बनाते हैं, वो भी देखो बहुत आसान इजी डायग्राम है। मैं कोशिश करता हूँ आपको समझाने की। देखो ओके, अच्छा ये बताओ कि एक, एक क्यूब के अंदर या क्यूबॉइड के अंदर कितने फेसेस होते हैं। आप सबने लूडो तो खेला होगा, लूडो में डाइस को देखा होगा, तो डाइस में टोटल कितने नंबर्स होते हैं? ऑब्वियस सी बात है सिक्स नंबर्स होंगे, one two three four five six. तो टोटल फेसेस कितने हुए, सिक्स फेसेस हो गए। ओके, तो ये देखो, ओके, अब यहाँ पे भी कॉन्सेप्ट क्या होगा, यहाँ कॉर्नर पे एटम्स होंगे। देखो मैंने इसको ग्रीन से बनाया है, ओके, आप इसको देख सकते हो। ओके, अब जो कॉन्सेप्ट है, क्योंकि ये फेस सेंटर्ड हैं, तो फेस सेंटर्ड में होगा क्या कॉन्सेप्ट कि इसके हर एक फेस के ऊपर, इसके हर एक फेस के ऊपर हाफ ऑफ द एटम अंदर की तरफ पार्टिसिपेट करेंगे और हाफ ऑफ द एटम बाहर की तरफ, हाफ ऑफ द एटम्स बाहर की तरफ, देख सकते हो आप। ओके, मैं इसको चारों तरफ इसी तरह बनाता हूँ। ओके, आप देखना, ये देखो, ओके, ये देखो, ओके, क्लियर। अब मैं इसको ब्लू से बनाता हूँ, ये देखो इसके अंदर का पार्टिसिपेशन, ओके, अंदर का पार्टिसिपेशन इसी तरह आप देख सकते हो। ओके, तो अब हम ये क्या है, face centred unit cell, face centred unit cell. अब आता है इसमें नंबर ऑफ एटम्स कितने होते हैं, तो इसको कैलकुलेट करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। देखो पहली बात, कितने फेसेस हैं, सिक्स फेसेस। कितने फेसेस, सिक्स फेसेस। और सिक्स फेसेस में हर एटम का पार्टिसिपेशन कितना है, हाफ है। कितना है, हाफ। प्लस कॉर्नर पे कितने एटम्स हैं भाई, एट एटम्स हैं, और हर एक एटम का आठवां हिस्सा क्या है, पार्टिसिपेट कर रहा है। तो eight into one upon eight, total eight one ज़ा एट, सिक्स टू ज़ा three, now three plus one how much, four atoms. Okay, तो इसके जो नंबर ऑफ एटम्स होंगे वो कितने, फोर। और सिंपल क्यूबिक के कितने होंगे, नंबर ऑफ एटम्स कितने होंगे, सिंपल क्यूबिक के number of atom, simple cubic के नंबर ऑफ एटम कितने होंगे, वो वन होंगे। बॉडी सेंटर्ड में कितने हैं, टू। तो आप देख सकते हो बहुत सीधा सा है, डायग्राम भी आपके सामने है। तो मैंने सिंपल क्यूबिक में, बॉडी सेंटर्ड में, फेस सेंटर्ड में, तीनों में मैंने निकाला। अब मैं आपको दिखाऊंगा सीधा कहाँ पर एंड सेंटर्ड की बात करूँगा। किसकी, एंड सेंटर्ड। तो एंड सेंटर्ड को भी आप देख लो, एंड सेंटर्ड की भी मैं बात कर लेता हूँ। एंड सेंटर्ड कोई इतना खास नहीं है, बिल्कुल इसी तरह डायग्राम्स हैं। अब मैं एंड, एंड सेंटर्ड को बनाता हूँ, तो ऐसा देखो एंड सेंटर्ड का स्ट्रक्चर कैसा होगा। ओके, एंड सेंटर्ड में क्या है कि आप कोई दो एंड्स ले लेते हो जिसके फेस के ऊपर half of the atom participate करते हैं। ओके, कोई दो एंड्स। तो पहले तो मैंने सिंपल क्यूबिक की तरह बनाया। ओके, सिंपल क्यूबिक की तरह, ठीक है। देखो सिंपल क्यूबिक में यहाँ पे एटम्स, यहाँ कॉर्नर पे एटम्स, यहाँ एटम्स, ये कॉर्नर पे एटम्स हो गए। ओके, ये कॉर्नर पे एटम्स हो गए। ओके, अब क्या है, इसके फेस पे दो एटम, किसी दो एंड्स पे, किसी दो एंड पे, तो देखो एक एंड ये हो गया, ओके, एक एंड ये हो गया, ओके, जैसा कि आप देख सकते हो। ओके, तो अब इस पे नंबर ऑफ एटम निकालना हुआ तो आसान हो जाएगा, ऑब्वियस सी बात है। पहली बात वही eight into one upon eight plus दो एंड्स हैं और दोनों एंड्स के ऊपर हाफ ऑफ the atom का पार्टिसिपेशन है, टू वन ज़ा टू, ओके, टू वन ज़ा टू और एट वन ज़ा eight, total number of atom कितने हो गए, टू, कितने, टू। तो आप देखो सारे स्ट्रक्चर मैंने आपको बना के दिखा दिए। I hope that ये आपको वीडियो में आपको ये चीज़ समझ में ही हो आई होगी। I hope that आपको ये वीडियो पसंद आए, पसंद आई होगी। तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.